Hello guys, welcome back to Vishesh Classes. So जो आज का हमारा टॉपिक है that is जो हमारी अभी सीरीज़ चल रही है previous year question ICT की। हम ऑलरेडी जनवरी, जून 2015, दिसंबर 2015, जून 2016, अगस्त 2016 डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप लिंक में जाके देख सकते हैं, मैंने वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है। तो नेक्स्ट अभी जो आज हमारी सीरीज़, हमारा जो लेक्चर है वो किस पे है, जनवरी 2017 और नवंबर 2017। सी हम इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों के ही कर रहे हैं और दोनों के ही कंसेप्ट रखे हैं। मैंने previous year का रख के आपको कंसेप्ट समझाने की कोशिश की है, ठीक है। तो आ, समझते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या था कि information and communication technology is considered be as a subset of IT. Okay, next था the right to use a piece of software is term as copyright. तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, दोनों है या फिर कोई भी नहीं है या सिर्फ सेकंड है या फर्स्ट है। हम एक बार हिंदी में और पढ़ लेते हैं कि वो क्या कह रहा है कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी को संच, को सूचना प्रौद्योगिकी का उप, उप, उपसमुच्चय माना जाता है। सॉफ्टवेयर के किसी हिस्से के उपयोग अधिकार को कॉपीराइट सर्वाधिकार सुरक्षित कहा जाता है। इनमें से कौन से कथन सही हैं? देखो अगर हम देखें तो ICT सबसेट नहीं है, इवन IT subset है किसका, ICT का, ठीक है। क्यों? क्योंकि ICT तो उसका एक्सटेंडेड वर्जन है ना, हम उसको आगे नेक्स्ट पे लेके गए हैं कम्युनिकेशन। तो हमेशा यही होता है ना कि अगर वो उसका पार्ट है तो वो उसके सबसेट में आता है, तो ये उल्टा है। तो यहाँ पे ये करेक्ट तो नहीं है, मतलब फर्स्ट तो करेक्ट नहीं है। मतलब कि ये क्या कह रहा है कि जो आपकी सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ICT है वो आपकी क्या है, उसका उपसमुच्चय है, पर ऐसा नहीं है। वो क्या है कि इवन IT उसका उपसमुच्चय है, मतलब कि वो उसका सबसेट है, ठीक है। IT subset है ICT का, ना कि ICT सबसेट है, उपसमुच्चय है किसका, ICT का, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहता था, right to use a piece of software is term as copyright. देखो बहुत रिलेटेड टर्म्स हैं, पर आपको क्या समझना है कि जो कॉपीराइट होता है उसमें हम पहले उनकी परमिशन लेते हैं या फिर वो हमें एक्सेस देते हैं कि आप इसको यूज़ कर सकते हो। पर जो राइट टू यूज़ है वो क्या होता है कि आपको किसी को, मतलब हर एक को राइट मिला हुआ है कि आप यूज़ कर सकते हो, वो ओपन सोर्स का होता है, ठीक है। कॉपीराइट में हमें परमिशन लेनी पड़ती है या फिर वो खुद ही एक्सेस देते हैं कि क्या है। तो यहाँ पे ये जो दोनों ही ऑप्शन है वो गलत है। मैं एक बार हिंदी में भी समझा देती हूँ कि देखो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा कि अगर सॉफ्टवेयर के किसी हिस्से को हम उपयोग अधिकार, ठीक है, उपयोग अधिकार ओपन वाले को है, मतलब कि जो सोर्स सबको अवेलेबल है, ठीक है, पर जो सर्वाधिकार है उसमें हम आपको, उसमें आपको क्या लेनी पड़ती है, परमिशन। तो ये दोनों टर्म एक नहीं हुई, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि जो इसका आंसर है वो क्या है, बी, that is second, ठीक है। Next, which of the following correctly list computer memory type from highest to lowest speed. अभी हमें बताना है कि हाईएस्ट टू लोवेस्ट स्पीड पे क्या करता है। देखो मैंने computer मेमोरी पे, ICT पे मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे कर सकती हूँ, डिजिटल इनिशिएटिव पे भी, बिट पे भी, मेमोरी पे भी। इससे पहले भी जो मैंने कंसेप्ट कराया मेमोरी के या बिट के, तो आपने अगर वो नहीं देखा है तो प्लीज़ उन वीडियोज़ को भी देख लीजिए, क्योंकि मैंने उन वीडियोज़ की अलग से, मैंने उन टॉपिक्स के अलग से वीडियो बनाई हैं जो बहुत स्पेसिफिकली पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये ऑलरेडी मैं वहाँ पर डिस्कस कर चुकी हूँ, पर हम फिर भी यहाँ पे एक बार डिस्कस करेंगे एक डायग्राम के थ्रू, ठीक है।
हम एक बार हिंदी में भी पढ़ लेते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा computer मेमोरी प्रकारों में से उच्चतम से न्यूनतम गति स्पीड को सूचीबद्ध करता है। इसका क्या मतलब है कि आपको बताना है कि, कि इसमें से किसकी स्पीड सबसे ज़्यादा है, मतलब कि रजिस्टर सबसे ज़्यादा टाइम लेते हैं या कैश मेमोरी लेती है या स्टोरेज सेकेंडरी स्टोरेज लेती है या मेन मेमोरी लेती है, तो वो उसको आपको हाईएस्ट टू लोवेस्ट करना है कि कौन सबसे ज़्यादा लेता है, ठीक है। तो आपको सिर्फ ये डायग्राम याद रखना है, आपको सिर्फ ये डायग्राम याद रखना है कि पहले क्या होते हैं रजिस्टर, फिर होती है कैश मेमोरी। अगर आप यहाँ से देख रहे हो तो जो फास्टर एक्सेस है वो नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, मतलब कि रजिस्टर सबसे ज़्यादा फास्टर एक्सेस कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली कनेक्ट होते हैं, ठीक है। कैश मेमोरी ऑलमोस्ट भी उससे ही कनेक्ट होती है और मेन मेमोरी, और उसके बाद आता है जो अभी आपके सेकेंडरी मेमोरीज होंगे, ठीक है। तो आपके पास जो भी होगा, जो मतलब क्या होगा कि सबसे हाईएस्ट किसकी रहेगी, रजिस्टर की, उसके बाद किसकी रहती है कैश की, उसके बाद किसकी मेन मेमोरी की, और उसके बाद हमारे पास आती हैं सेकेंडरी स्टोरेज। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, थर्ड, मतलब सबसे पहले सीपीयू रजिस्टर, फिर कैश मेमोरी, और उसके बाद main memory that is RAM, और उसके बाद secondary storage. But still memory को बहुत अच्छे से कंसेप्ट से समझने के लिए आप वो वीडियो ज़रूर देखें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आपको वहाँ से पता लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि with the regard to word processing software, कि जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, the process of combining static information in publication together with variable information in data source to create one merge publication is called. देखो ये क्या कह रहा है कि वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के संदर्भ में एक समाहित प्रकाशन हेतु डाटा स्रोत में परिवर्तित परिवर्ती सूचना के साथ प्रकाशन में अपरिवर्तनीय सूचनाओं के संयोजन को प्रक्रम को माना जाता है, जाना जाता है। वो क्या है, हम ऑलरेडी ये कर चुके हैं, हमने मैं ऑलरेडी अपनी जो उसमें सीरीज़ कराई, अगर आपने प्रीवियस ईयर, मैं आपका प्रीवियस ईयर सिर्फ इसलिए करा रही हूँ आपको पता लग जाए कि कौन से कंसेप्ट सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, और आपको साथ साथ पता लग जाए कि जो हैं कंसेप्ट है उसको कैसे क्लियर करना है साथ साथ, ठीक है। तो इसका जो आंसर है डैट इज़ मेल मर्ज, क्योंकि उसमें यही यूज़ होता है। वो क्या कह रहे हैं कि जब मेल मर्ज हम यूज़ करते हैं तो हम उसमें कोई भी अपना इन्फॉर्मेशन डाल देते हैं, ठीक है, जिसमें हम आपको क्या करते हैं, जो भी हमारे पास बहुत सारे लोग होते हैं जिनको हमें भेजना होता है तो हम उसको वहाँ पे पब्लिक मतलब भेज देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि मेल मर्ज, मेल मर्ज एक फ़ीचर है जिसमें जो डाटा प्रोसेसिंग एप्लीकेशन का जो अनेबल करता है यूज़र को एक सिमिलर लेटर और डॉक्यूमेंट मल्टीपल रेसिपेंट्स को भेजने के लिए, ये कनेक्ट कराता है बहुत सारे टेम्पलेट को एक डाटा सोर्स के साथ जिसमें आपकी क्या होती है, इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है which of the following is characteristic of web two point zero application, कि जो मल्टीपल इनमें से बोल रहा है कि web2.0 अनुप्रयोग की कौन कौन सी विशेषता है। Multiple user schedule their time to use web two point zero application one by one, कि एक से अधिक प्रयोगकर्ता वेब के अनुप्रयोग के लिए एक समय पर केवल एक अपना समय निर्धारित करते हैं। Web 2.0 application are focused on ability for people to collaborate and share information online, कि इसमें वो क्या बोलता है, अनुप्रयोग लोगों को आपस में मिलकर ऑनलाइन सूचना का आदान प्रदान करने की क्षमता केंद्रित होते हैं। Web 2.0 application provide user with content rather than facilitating user to create it.
वो क्या करता है कि अनुप्रज्ञ विषय प्रदान कराता है, ना कि उसकी संरचना के लिए सुकारक होता है। और web two point zero application use only static pages, और वो क्या करता है, अपरिवर्तनीय परिवर्तनीय पृष्ठों का उपयोग करता है, ठीक है, केवल उन्हीं का प्रयोग करता है, पर ऐसा नहीं है। जो इसका आंसर है डैट इज़ टू। इसमें क्या हुआ था कि जो web point two zero application आई थी उसमें पीपल क्या कर सकते थे, अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उसको ऑनलाइन शेयर कर सकते थे। देखो हमारे पास एक कंसेप्ट आता है सोशल लर्निंग का, ठीक है। जब हम सोशल लर्निंग करते हैं तो हमारे पास वेब के अलग अलग वर्जन आते हैं जिसमें हमें अंडरस्टैंड करना है concept web, web point one zero का, टू पॉइंट ज़ीरो का और थ्री पॉइंट ज़ीरो का, ठीक है। वहाँ पे वन पॉइंट ज़ीरो का पूछा गया, टू पॉइंट ज़ीरो का पूछा गया है, लेकिन मैं फिर भी आपके लिए लेके आई हूँ ताकि आपको पता लग जाए नेक्स्ट अगर आए तो आप उसको कर पाएँ, ठीक है। तो जो वन पॉइंट ज़ीरो में आया था वहाँ पे स्टैटिक वेब पेजेस होते थे, ना कि उसमें टू पॉइंट ज़ीरो में, ठीक है। और कंटेंट क्या होता था कि सर्वर के सिस्टम से ही आता था सारा, ठीक है, इसकी सर्वर ही भेजेगा, सर्वर ही करेगा, ये करेगा। पर जब web point two two point zero आया तो उसने क्या किया, सेकंड जनरेशन आई वर्ल्ड वेब, जहाँ पे वो एच स्टेटिक पेज से किसकी तरफ चला गया, ज़्यादा इंटर इंटरेक्टिव और डायनामिक पेज की तरफ, ठीक है। उसने फोकस किया कि यहाँ पे पीपल हैं जो आपस में कोलैबोरेट कर सकते हैं, मिल सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन, जैसे हमारा आजकल ये social media, blogging and all चला हुआ है और वेब बेस्ड कम्युनिटीज़ पे, ठीक है। वो वेब टू पॉइंट ज़ीरो पे आ चुका था। फिर आया वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो, इसमें क्या हुआ, एवोल्यूशन हुआ वेब यूटिलाइजेशन को और अच्छे से इंटरेक्शन को करने की कोशिश की गई। तो इसके जो मेन मेन फीचर्स थे वो क्या थे कि कनेक्टिविटी बहुत अच्छी रही, थ्री डी ग्राफिक्स आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये जो रोबोटिक्स का कंसेप्ट है सब ये आ गया, सिमेंटिक वेब मतलब सर्च करने की जो टेक्निक्स थी उनको और भी ज़्यादा क्या किया गया, इंप्रूव किया गया, ठीक है। नेक्स्ट आता है DVD technology uses an optical media to store the digital data. तो DVD is an acronym for, देखो डीवीडी क्या होती है, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ठीक है। डायरेक्ट आपको ये पूछे जाएंगे, आपको डायरेक्ट इसकी फुल फॉर्म पूछी जाएंगी, तो ये बहुत ईजी होती है। फुल फॉर्म आई रिपीट कि फिर करके जाना अच्छे से, क्योंकि फुल फॉर्म पे भी पूछ लेते हैं वो, ठीक है। नेक्स्ट अब हम मूव कर रहे हैं नवंबर 2017 के लिए, वो सारे जनवरी 2017 के थे। कि इसमें फर्स्ट पूछा है which of the following domain is used for profit businesses, कि प्रॉफिट बिजनेसेस के लिए कौन सा यूज़ होता है। तो जो यहाँ पे प्रॉफिट बिजनेसेस के लिए यूज़ होता है that is dot O R G, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि डॉट कॉम, डॉट नेट और dot education, dot E D U किस लिए यूज़ होता है। जो डॉट नेट है वो यूज़ होता है गेटवेज और एडमिनिस्ट्रेटिव होस्ट के लिए। ई डॉट ई डी यू है वो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए यूज़ होती है। डॉट कॉम आपकी कमर्शियल इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन, और जो डॉट और ओ आर जी है वो क्या होती है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ठीक है। नीचे भी लिखा हुआ है कि निम्नलिखित डोमेनों में से किस अनुलाभकारी व्यापारी हेतु प्रयोग किया जाता है। वैसे तो डॉट ओ आर जी हम मोस्टली इसके लिए यूज़ करते हैं प्रॉफिट बिजनेसेस के लिए, या फिर हमारे अनुलाभकारी व्यापार के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, डॉट ओ आर जी। बाकी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कि वो किस किस लिए यूज़ होते हैं, कि जो एजुकेशनल मतलब जहाँ पे जो ये एजुकेशन है आपका वहाँ पे डॉट ई डी यू यूज़ होता है, जो आपकी कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे डॉट कॉम यूज़ होता है, ठीक है।
नेक्स्ट आता है what is the name for a web page address, ठीक है। अब उसने पूछा है कि नेम क्या होगा किसी भी वेब पेज एड्रेस का, यूआरएल होगा, डोमेन होगा, डायरेक्टरी होगा या प्रोटोकॉल, ठीक है। वेब पृष्ठ पते के लिए क्या नाम है, तो वो इसका आंसर है यूआरएल। देखो किसी का भी यूआरएल जो एक तो इसकी एब्रीवेशन क्या है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। एब्रीवेशन क्या है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। और इसको हम कैसे डिफाइन करते हैं, ग्लोबल एड्रेस ऑफ डॉक्यूमेंट। या फिर देखो अभी क्या होता है, किसी को भी आपको कुछ एड्रेस भेजना होगा तो वो आपके पते पर भेजेगा, आपके एड्रेस पे भेजेगा, ठीक है। तो हम भी जब भी गूगल पे कुछ सर्च करेंगे या फिर कहीं पे भी कुछ सर्च इंजन पे कुछ भी जाएंगे तो ऑब्वियसली हमें किसी अगर लोकेट करना है तो हमें उसका एड्रेस देना पड़ेगा ना उसको लोकेट करने के लिए, तो उसी को ही हम क्या बोलते हैं, यूआरएल। तो जैसे dot W W dot Google dot com है, जब मैं ये डालूंगी तो ये मुझे क्या दिखा देगा, गूगल की साइट, ठीक है। तो हम सब यूआरएल ही यूज़ करते हैं ताकि हम वेब पेज विजिट कर सकें या कोई भी रिसोर्स विजिट कर सकें। तो एक यूआरएल एक एड्रेस होता है जो मतलब जिससे यूज़र वो इस उस पर ऑनलाइन उसको सर्च कर सकता है, कोई वेब पेज को, वीडियो को या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट या रिसोर्स जो भी उस पर अवेलेबल है, ठीक है। जैसे अगर मैं बोल दूँ अभी कि W W dot Unacademy dot com, तो वहाँ पे भी वो जो अनअकैडमी वाले हैं, मतलब अनअकैडमी का होगा, वो वहाँ पर यूआरएल खुल जाएगा, ठीक है। Which of the following represent billion characters. देखो बाइट वाला कंसेप्ट हर ईयर में आया ही आया है, चाहे वो एक शिफ्ट में पूछा गया हो या फिर एक आ, मतलब जो जनवरी 2017 में नहीं था पर नवंबर 2017 में आ गया। तो बिट और बाइट वाला कंसेप्ट मैंने बहुत अच्छे से आपको टेबल के थ्रू समझाया है उस वीडियो में, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में जाके उसको ज़रूर देखना, ठीक है। मैं वैसे भी लिंक यहाँ पर भी डाल दूँगी, पर आप फिर भी उसको ज़रूर देखना, ठीक है। तो इसमें से कौन सा बिलियन करेक्टर को रिप्रेजेंट करता है, ये ऑलरेडी हम दो बार भी कर चुके हैं। तो इसमें से जो आंसर आएगा वो डैट इज़ गीगाबाइट्स। जो मिलियन करेक्टर को करता है वो मेगाबाइट्स होता है, जो ट्रिलियन को करता है वो क्या होता है, टेराबाइट्स, ठीक है। नेक्स्ट आता है द डा-, डाटा। अगर हम हिंदी में देखें तो वही एक अरब बिलियन करेक्टर्स कौन प्रदर्शित करता है, गीगाबाइट्स, टेराबाइट्स, मेगाबाइट्स या किलोबाइट्स, ठीक है। ये सेम था इसलिए मैंने इसको हिंदी में नहीं करवाया। Next the data storage hierarchy consist of, कि जो यहाँ पे जो अभी हम इसको हिंदी में ही पढ़ लेते हैं कि जो हायरार्की है वो क्या है, मतलब कि कैसे कंसिस्ट करती है। बिट आता है, फील्ड आती है, रिकॉर्ड, फाइल, डाटाबेस कैसे कैसे मतलब बनता है, ठीक है। तो आपको इसको क्रम में लिखना है, ठीक है। कौन से कि जो डाटा भंडारण के अधिक्रम में शामिल हैं, कौन कौन से bits, bytes, field, record, file और डाटाबेसेस क्या हैं। तो हम एक बार पढ़ लेते हैं। इसमें क्या है कि देखो बिट क्या होती है, आपकी बिल्कुल स्मॉलेस्ट यूनिट होती है, ठीक है। बिट आपके पास या तो ज़ीरो या फिर वन, ठीक है, ऐसे होती हैं। फिर बाइट क्या आता है, हमने देखा था कि उसका कलेक्शन, बिट के बाद क्या आता है, बाइट, बाइट एट बिट होती हैं जिसमें, ठीक है। उसके बाद आता है आपका फील्ड, जो आपको क्या करता है, किसी का भी एक सिंगल फैक्ट या एट्रीब्यूट रखता है उस एंटिटी की, ठीक है। अब उनके फील्ड पे ही हम क्या करते हैं, फील्ड के क्या बनते हैं, रिकॉर्ड। रिकॉर्ड बनता है तो रिकॉर्ड की क्या बनती है, फाइल, और फाइल बनती है तो फाइल्स का क्या बनता है, एक डाटाबेस। जैसे कि आप सपोज कि एक डाटाबेस है, ठीक है, हम उल्टा लेके चलते हैं। आप डाटाबेस में बहुत सारी फाइल्स हैं, ठीक है, रिलेटेड फाइल्स हैं। जैसे सपोज़ कि हम एक साइट का एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज़ कि आपके पास क्या है, एक जियो सावन है, ठीक है, जियो सावन एक पूरा डाटाबेस है, ठीक है, उसमें अलग अलग फाइल हैं, कोई सैड सॉन्ग्स हैं, कोई रोमांटिक सॉन्ग्स हैं, कोई पॉपअप सॉन्ग्स हैं, ठीक है, लाइक ऐसे, ठीक है। उसके नीचे रिकॉर्ड हैं कि कौन से टू थाउजेंड वाले ये हैं, टू थाउजेंड टेन वाले ये हैं, फिर उसके नीचे फील्ड है कि कौन कौन से गाने हैं, ठीक है, उसके बाद बाइट हैं, बिट है, मतलब लाइक ऐसे पूरा एक हायरार्की बन रही होती है। तो यहाँ पे जो हमारे पास है जो रिजल्ट है वो क्या है, बिट, बाइट्स, फील्ड्स, रिकॉर्ड्स, फाइलें एंड डाटाबेस, ठीक है। आई होप ये समझ में आया होगा आपको। सिंपल है, आपको सिर्फ याद रखना है कि डाटा स्टोरेज है कि पहले वो बिट में स्टोर होता है, फिर बाइट में, फिर फील्ड बनता है, फिर रिकॉर्ड, फिर फाइल एंड डाटाबेस, अगर हम उनको यूज़ करते रहते हैं तो, ठीक है। नेक्स्ट आता है what is the full form of USB as used in computer related activities, कि एक यूएसबी यूज़ होती है हमारे कंप्यूटर के रिलेटेड एक्टिविटीज़ में, तो उसकी फुल फॉर्म क्या है, तो that is universal serial bus. Computer से संबंधित कार्यों में प्रयोग प्रयोग हेतु यूएसबी का पूरा रूप क्या है, पूरा रूप मतलब उसकी फुल फॉर्म क्या है, that is universal serial bus, ठीक है। तो यूनिवर्सल सीरियल बस हमारे पास क्या होता है, कॉमन इंटरफेस होती है, जैसे हम एक यूएसबी यूज़ कर लेते हैं आप, या फिर पेन ड्राइव का एग्जांपल ले सकते हैं, जो हमें इंटरफेस कराता है, कम्युनिकेशन कराता है, जिसके थ्रू हम डिवाइस और अपने होस्ट कंट्रोलर के बीच में क्या कर सकते हैं, यूएसबी मतलब कि हमारा जो पेन ड्राइव है और पेन ड्राइव और जो हमारा पीसी है उसके बीच में क्या कराता है वो इंटरेक्शन, ठीक है। तो ये यूएसबी पेन ड्राइव हमारा उसी के तरह एक्ट करता है। तो आई होप आपको ये सब कल क्लियर हुआ होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो हमारे हम अभी ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके साथ लेके आने वाले हैं। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और do share and subscribe and stay at home. Thank you so much.